नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए सुप्रसिद्ध लेखिका मालती जोशी जी की कहानियों की श्रृंखला में उनकी लिखी कहानी सजा। तो शुरू करते हैं कहानी। रीना का मूड सुबह से ही उखड़ा हुआ है। उसे समाज पर, मम्मी पापा पर और अपने आप पर भी बेहद गुस्सा आ रहा है। अगर एमटेक करने के बाद भी यही सब होना था तो पढ़ने लिखने की क्या ज़रूरत थी? अच्छा होता हाई स्कूल करते ही शादी हो जाती, तब हाथ भर का घूंघट भी निकालना पड़ता तो कोई दुख नहीं होता। तब शायद वो इस तरह अपमानित महसूस नहीं करती। असली गुस्सा तो उसे उस लड़के पर आ रहा था जो उसे देखने आ रहा था। जनाब छः साल से अमेरिका में हैं, अपने लिए प्रोफेशनल वाइफ चाहते हैं, फिर भी लड़की देखेंगे उसी पुरातन स्टाइल में। मम्मी पापा अलग परेशान थे। बेटा और कोई तरीका हो तो बता दो, हमें तो बस एक यही मालूम है, कहो तो किसी होटल में चले चलते हैं। ज़रूर, ताकि शहर को सारे पता चल जाए कि एक अमेरिका पलट हमें देखने आ रहा है। तो क्या करें, तुम ही बताओ। इससे तो अच्छा था अपने आप ही कहीं तय कर लेती, झंझट ही ख़त्म हो जाता। आपको अच्छा लगता? ना भी लगता तो क्या फ़र्क पड़ना था। तुम्हारे भाई ने कर ली तो हमने कुछ कहा? चुपचाप स्वीकार ही कर लिया ना। लड़कों को तो सौ खून माफ़ होते हैं मम्मी, पर लड़कियां जरा सा लीक से हटी नहीं कि भूचाल आ जाता है, रीना ने कहा। वैसे वो मन में सोच रही थी कि अपने आप शादी तय कर लेना क्या इतना सरल है। शुरू से तो ऐसा सहेज कर रखते हैं कि कहीं झांकने तक की हिम्मत नहीं पड़ती। वैसे मम्मी एक बात तय है, उसने ऐलानिया तौर पर कहा, मैं चाय वाय लेकर बाहर नहीं जाऊंगी। It is so disgusting. कोई बात नहीं, जमुना के हाथ भेज देना। रीना ने जमुना की ओर देखा। लतर पतर कपड़ों में बड़े मज़े से बर्तन मांज रही थी। बाल बेतरह बिखरे हुए थे। सामने आती लटों को वो बड़े अक्खड़ अंदाज में साबुन सने हाथों से पीछे कर रही थी। अपने से ज़्यादा तो मुझे इस पर मेहनत करनी पड़ेगी। मम्मी, आपको अपनी एक साड़ी भी शहीद करनी होगी। कर दूंगी बाबा, बेटी की शादी के लिए लोग तो क्या क्या नहीं करते। साड़ी मैं अपने लिए नहीं, जमुना के लिए मांग रही हूँ। हाँ मैं समझ गई, भूतनी सी बनी हुई है, ऐसे में कोई इसके हाथ की चाय पिएगा भला? इसीलिए कहती हूँ कि एक लड़का रख लो, घर बाहर दोनों जगह काम आएगा। मानते ही नहीं। नहीं, घर में लड़कियाँ हैं, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। पापा, हमारा टेस्ट क्या इतना घटिया है? देखो, इस उम्र में किसी का दिमाग ठिकाने नहीं रहता। चोपड़ा साहब की निशी ड्राइवर के साथ भाग गई कि नहीं? खैर, पर कम से कम नीना को तो घर में रहने देते। उसे भी आपने सुबह से मौसी के पास भेज दिया, फिर जमुना का श्रृंगार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
उसे जानबूझकर भेज दिया है। इन लड़के वालों का कोई भरोसा नहीं रहता। ओझा साहब की नीलम को देख रही हो ना, बेचारी नीलम। एमए पीएचडी है, कॉलेज में लेक्चरर है, बस रंग थोड़ा दबा हुआ है। उसके मुकाबले में पूनम और रूपम नाम के अनुरूप उजली हैं। जो भी नीलम दीदी को देखने आता छोटी को ही मांग बैठता। देखते देखते उन दोनों की शादियां हो गईं। नीलम दीदी अभी भी इंतज़ार में है। रंग में नीना भी तो रीना से बीस है। सिर्फ बीए है तो क्या हुआ, लड़के वाले तो सिर्फ रंग देखते हैं। अपने गेहूं रंग का एहसास होते ही मन थोड़ा बुझ सा गया। शाम के कार्यक्रम के लिए मन में वैसे ही उत्साह कम था, अब तो बिल्कुल ही जाता रहा। जमुना को जता दिया था कि दोपहर को कंघी चोटी करके आए। देवी जी जब पधारी, बालों से जैसे तेल चू रहा था। आंखों में ढेर सारा काजल, बालों में रंग बिरंगे क्लिप्स और हाथों में ढेर सारी चूड़ियाँ। इसे देखो तो जरा, जैसे इसे ही देखने कोई आ रहा है। मम्मी ने उसे साड़ी पकड़ाते हुए कहा। एक चटक पीली कांजीवरम वे रीना के लिए भी निकाल लाई थी। मम्मी, साड़ी पहनना क्या ज़रूरी है? मेरे ख्याल से तो वे लोग इतने दकियानूस तो नहीं होंगे कि सूट देखकर नाक भौं सिकोड़ने लगे। सवाल उनका नहीं, अपने घर का है, इस घर के कल्चर का है। अपने घर जाकर तुम चाहे जीन्स पहनना चाहे फ्रॉक, पर यहाँ तो तुम साड़ी में ही उन लोगों के सामने जाओगी। ठीक है, रीना ने हथियार डालते हुए कहा, पर मैं इतनी भारी साड़ी नहीं पहनूंगी, प्लीज़। अच्छी बात है, अलमारी से अपनी पसंद की निकाल लो और ज़रा जल्दी करो, पाँच बजने वाले हैं। वो अपनी मम्मी की अलमारी खंगाली रही थी कि फाटक खटका। उसने झांक कर देखा, मम्मी गेट खोल रही थी। उसने सोचा, अमेरिका पलट को एक नज़र देखूँ तो सही। पापा ने उतर कर पिछला दरवाज़ा खोला। साहबजादे उतरे। शक्ल सूरत से तो स्मार्ट ही लग रहे थे। हाँ, रंग जरा दबा हुआ था। अमेरिका भी उसमें कुछ सुधार नहीं कर पाया था। लड़के के पीछे पीछे उसके पिता उतरे। उन्हें देखा और वो धक से रह गई। मम्मी की अलमारी को यूं खुला छोड़कर वो अपने कमरे में आकर धम्म से बैठ गई। उसने दोनों हाथों से अपना सिर थाम लिया। रीना, वे लोग आ गए हैं, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, तब तक मैं किचन में सब जमा कर रखती हूँ, तुम बस भिजवाने की व्यवस्था कर देना। जी, उसने मरियल सी आवाज़ में कहा। उसकी आंखों के सामने से बुजुर्गवार का चेहरा हट नहीं रहा था। जब मन थोड़ा सम पर आया तो उसे एक शरारत सूझी। उसने जमुना का दोबारा हाथ मुंह धुलवाया, खूब क्रीम पाउडर पोत कर चेहरा चमकाया, फिर उसका बढ़िया सा जूड़ा बनाया और बड़े ही नफीस ढंग से उसे साड़ी पहनाने लगी। ये सब करते हुए उसका मन बराबर भूतकाल में घूम रहा था। उन दिनों वो बेंगलोर में एमटेक कर रही थी। रात को दिल्ली से चढ़ती थी। पूरी दो रातों का सफ़र करके तीसरे दिन शाम को बेंगलोर पहुंचती थी।
दो बार पापा उसे लेने और छोड़ने आए, पर हर बार इतना लंबा सफ़र उनके लिए भारी पड़ जाता था। छुट्टियां बर्बाद होती थीं सो अलग। उस बार उसने हिम्मत की थी। घर वालों को विश्वास दिलाकर अकेली ही चल पड़ी थी। मम्मी पापा स्टेशन पर छोड़ने आए थे। उन्होंने ये देखकर तसल्ली कर ली थी कि उसके नीचे बर्थ पर एक दक्षिण भारतीय महिला है। सामने की बर्थ पर भी एक बुजुर्गवार थे। ऊपर की दोनों बर्थ पर बाद में दो लड़के आए थे। बेंगलोर में अनगिनत इंजीनियरिंग कॉलेज थे, इसलिए हर बार दस बीस लड़के कंपार्टमेंट में होते ही थे। वे लोग ऊपर की बर्थ ही पसंद करते थे। गाड़ी हमेशा की तरह फुल थी। घर से जब भी आती है तो नींद मुश्किल से ही आ पाती है। अलग देश, अलग परिवेश, अलग भाषा, अलग खान पान, एडजस्ट करते करते पसीना आ जाता था। फिर भी छः आठ महीनों में वो काफ़ी अभ्यस्त हो चली थी। लेकिन घर से दूर रहना अब भी उस पर भारी पड़ता था। बड़ी मुश्किल से एक झपकी आई थी कि एकाएक चौंक पड़ी। लगा जैसे किसी ने उसका कंधा जोर से दबाया हो। पहले तो लगा जैसे नीना उसे जगा रही है। उसने आंखें खोली, अरे वो तो ट्रेन में है। फिर ये स्पर्श किसका था? उसने सतर्क होकर ऊपर देखा, वहाँ खर्राटों की आवाज़ आ रही थी। सामने वाली बर्थ खाली थी, शायद अंकल बाथरूम तक गए हों। बर्थ से उतरते हुए हाथ छू गया हो। वो पीट करके लेट गई। आहट से पता चला कि अंकल लौट आए हैं। इस बार उसकी पीठ पर उंगलियों का दबाव था। वो सांस रोककर लेटी रही। पिछली बार लगा था कि अनायास हो गया होगा, पर इस बार लगा कि स्पर्श सहेतुक है। वो परेशान हो गई, अपने आप को कोसने लगी कि क्यों अकेले आने की जिद की। लगा कि इतने सारे अपरिचित लोगों के बीच वो एकदम अकेली पड़ गई है। किस करवट लेटे उसकी समझ में नहीं आ रहा था। पंखे की ओर टकटकी लगाए वो सीधी लेटी रही। मुश्किल से दो घंटे बीते होंगे। लाख कोशिशों के बावजूद उसकी आंख लग गई थी कि फिर वही स्पर्श, इस बार उसके सीने को टटोलता हुआ। क्या करे वो, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। वो धीरे से नीचे उतरी, फुसफुसा कर कहा, आंटी I sit here. महिला शायद जाग ही रही थी। पूछा, एनी प्रॉब्लम? उसने चुपचाप बीच वाली बर्थ की ओर इशारा कर दिया। वे समझ गईं। उन्होंने तुरंत सामने वाली सीट पर लेटे व्यक्ति को झकझोरा और कन्नड़ में कुछ कहा। जब तक बुजुर्गवार बाथरूम से लौट आए थे, चुपचाप ऊपर चढ़ गए और सबकी ओर पीट करके लेट गए। एकदम सीधा साधा मासूम चेहरा, पर उंगलियां इतनी वाचाल। उफ। दक्षिण भारतीय सज्जन अपना बोरिया बिस्तर लेकर ऊपर चढ़ गए। अपनी भारी भरकम देह को लेकर ऊपर चढ़ना उनके लिए सचमुच मुश्किल था, पर एक अपरिचित लड़की के लिए वे इतना कष्ट उठा रहे थे। रीना का मन कृतज्ञता से भर आया। बाकी रात आराम से कट गई। सुबह कोई पाँच बजे होंगे। एक हल्के से शोर से उसकी नींद खुल गई। देखा अंकल जी अपने बाएं हाथ से दाएं हाथ का पंजा थामे हुए हैं। चेहरे पर दर्द की रेखाएं हैं। दक्षिण भारतीय सज्जन माफ़ी मांग रहे हैं। सॉरी, हम नींद में टर्न ओवर किया, आपका हाथ इधर में था, I didn't know.
लाइट जला ली गई। उस विशाल काया के टर्नओवर होने से अंकल जी की उंगलियों का सचमुच कचूमर निकल गया था। छोटी उंगली की अंगूठी तो एकदम चौकोर हो गई थी। शायद छोटा सा घाव भी कर गई थी, क्योंकि रुमाल पर खून की बूंदें थी। फिर थोड़ी सी फर्स्ट एड हुई, थोड़ी सी क्षमा याचना हुई और मामला शांत हो गया। उसके बाद अंकल जी जो सोए तो देर तक सोते रहे। रीना फिर नहीं सो पाई। उसने बाथरूम में जाकर हाथ मुंह धोया, ब्रश किया, बाल ठीक किए। वो लौटकर अपनी चादर वगैरह समेटती रही। तब तक दक्षिण भारतीय दंपति ने बीच वाला बर्थ गिरा दिया और उसे अपने पास बैठा लिया। तब तक कॉफ़ी कॉफ़ी की पुकार हो गई थी। कॉफ़ी की चुस्कियों के साथ खूब बातें होती रहीं। रात की बात एक दुस्वप्न की तरह लग रही थी। अंकल जी देर तक सोते रहे। भोपाल भी निकल गया, तब जाकर उठे। हाथ मुंह धोकर आए, अपना बिस्तर समेटा और बर्थ गिराकर सामने बैठ गए। पूछा, आप लोग साथ में हैं? आंटी ने तत्परता से जवाब दिया, हमारा नीस है, दिल्ली आईआईटी में पढ़ता है। इसका हिंदी तो बहुत अच्छी है। फादर की पोस्टिंग नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा रही है ना, इसलिए। रीना को आंटी की बात को संभालना ही पड़ा और अपनी तरफ से वो कोई झूठ नहीं बोल रही थी। उसके पिता की नौकरी हमेशा उत्तर भारत में ही रही है। इसके फीचर्स भी साउथ इंडियन नहीं लगते। शॉर्ट हेयर है ना, इस वास्ते, आंटी बोली। वे अविश्वास से देखते रहे, फिर मैगजीन निकाल कर पढ़ने लगे। वे जब थोड़ी देर के लिए नागपुर में उतर गए थे तो रीना ने कहा, अच्छा हुआ आंटी आपने मुझे बेटी नहीं नीस ही बताया, नहीं तो वे कभी विश्वास नहीं करते। आपकी सुंदर आंखें, घने बाल, सुचिक्कन त्वचा, इनमें से कुछ भी तो नहीं है मेरे पास। वे सिर्फ हंस दी थीं। झूठ मूठ ही सही, उन्होंने जो रिश्ता बनाया था पूरे रास्ते उसे निभाया। खाना, नाश्ता, चाय, कॉफ़ी सभी में उसे अपने साथ रखा। रीना को बड़ा संकोच हो रहा था। एक दो बार मम्मी का प्यार से बनाया टिफ़िन खोलने का मन भी हुआ, पर डर गई कि अचार की खुशबू फैलते उसके झूठ का पर्दाफाश हो जाएगा। रात को वो जिद करके अपनी ही बर्थ पर चली गई। अपने उपकारकर्ताओं को वो और परेशान नहीं करना चाहती थी। अब वैसा कोई खतरा नहीं था। उसे विश्वास था कि आज की रात खैरियत से गुजरेगी। उसके बाद उस रूट पर तीन चार बार आना जाना हुआ, पर ऐसा हादसा फिर कभी नहीं हुआ। बोगी में अक्सर दस बीस लड़के रहते, रात भर गाना गाते, ताश खेलते, हुड़दंग मचाते, पर वो स्वस्थ शरारत होती थी। ऐसी घटिया हरकत किसी ने नहीं की। एमटेक की बात सुनकर तो अधिकतर लड़के आदर देने लगते थे। उस दिन आंटी ने एक बहुमूल्य सलाह दी थी, ऐसा प्रॉब्लम को चुपचाप पेशेंसली डील करना, हल्ला नहीं मचाने का। पब्लिक देखेगा तुमको एम्बेरेसिंग होगा, तुमको रोज़ इस रूट पर आना है, हिम्मत से काम लेना। भाग्य से उस तरह की प्रॉब्लम कभी पेश ही नहीं आई।
और अब वे सज्जन उसके ससुर बनने की आकांक्षा में बाहर के कमरे में बैठे हैं। उनकी रोज चरण वंदना करनी पड़ेगी। उसे तो कल्पना से ही झुरझुरी होने लगी। मम्मी इस बार दो बार जाग गई थीं। तुम अब तक तैयार नहीं हुई? बस जरा चाय बना लूँ। इस बीच उसने जमुना का खूब श्रृंगार कर दिया था। फिर चाय की ट्रे थमाते हुए कहा, चाय मेज पर रखकर दोनों के अच्छे से पैर पड़ना, नाम पूछे तो बताना। माथे तक आंचल खींचकर जमुना ड्राइंग रूम में गई। चाय की ट्रे मेज पर रखकर उसने दोनों अतिथियों के पैर छू लिए। वे एकदम चौंक पड़े। ये कौन है? हम जमुना हैं। जमुना ने इस तरह शर्मा कर कहा कि दरवाजे के उस पार खड़ी रीना को हंसी रोकना मुश्किल हो गया। वो भागकर अपने कमरे में आ गई। बस ठीक है जमुना, अब भीतर जाओ, पापा ने कड़क कर कहा। जमुना के पीछे पीछे वे दंदनाते हुए कमरे में आए। ये क्या मजाक है, तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? पापा, मैं वहाँ शादी नहीं करूँगी। क्यों? कारण मत पूछिए। लेकिन मैं उन लोगों को क्या जवाब दूंगा? जवाब मैं दे दूंगी, आप चिंता ना करें। और सचमुच वो लंबे लंबे डग भरती ड्राइंग रूम के दरवाजे पर जा खड़ी हुई। मैं रीना शुक्ला, मैंने बेंगलोर से टेलीकम्युनिकेशन में एमटेक किया है। बेंगलोर प्रवास के दौरान एक बार भेंट हुई थी, आपको याद होगा। दोनों मुंह बाए उसे देख रहे थे। बुजुर्गवार एकदम उठ खड़े हुए। योगेश चलो, उन्होंने बेटे को आदेश दिया। बेटा जब तक समझता वे सीढ़ियां उतरकर गेट के पार पहुंच चुके थे। बेटा उठकर खड़ा हुआ, तब तक उन्होंने एक ऑटो भी रोक लिया था। रीना तुरंत उसका रास्ता रोककर खड़ी हो गई। योगेश जी, मुझे मालूम है घर पर सुलक्षणी कन्याओं की एक लंबी लिस्ट आपका इंतजार कर रही है। मुझे ये भी मालूम है कि आप स्वदेश से विवाह संपन्न करके ही रवाना होंगे। मेरी शुभकामना है कि आपको बहुत सुंदर सुशील पत्नी मिले। बस एक गुजारिश है, अपनी बहुरिया को अपने पिताश्री से बचाकर ही रखना। मम्मी पापा इतनी देर तक इस नाटक के मूक दर्शक बने हुए थे। एकदम बोल उठे, आखिर बात क्या है, कुछ बताएंगी भी? बताने लायक नहीं है पापा। फिर भी पता तो चले कि उसने किया क्या है। बच्चों को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि ज़िंदगी भर याद रहेगा। पापा, वो शख्स ज़िंदगी भर के लिए अपने बेटे की नज़रों से गिर गया है। इससे बुरी सज़ा, इससे बड़ा दंड आप किसी को क्या दे सकते हैं? अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी जी की लिखी हुई कहानी सजा। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं आपके कमेंट्स को ज़रूर पढ़ती हूँ। हाँ, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा अगर आपको मेरी प्रस्तुति और मेरी कहानियों का सिलेक्शन अच्छा लगता हो। फिर मिलेंगे किसी अच्छी सी कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो, सुंदर हो।